अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज मेक शॉर तू सब्सक्राइब दी चैनल आज हम एक्सरसाइज 3.2 के कुस्टन नंबर 3 के फिफ्ट पार्ट को सोल करेंगे फिफ्ट और शिक्स पार्ट को सोल करेंगे तो फिफ्ट पार्ट से स्टार्ट करते हैं एक फ्रेक्शन बिकम 9 अपन 11 इफ 2 इज एड़ेड तो बोथ दी नुमेरीटर एंड दी डिनुमेरीटर यह कह रहा है कि हमाने पास एक फ्रेक्शन है एक फ्रेक्शन 9 अपन 11 यह नहीं 9 बटे 11 हो जाती है इफ यदि 2 इज एड़ेड इसे फ्रेक्शन में 2 इज एड़ेड तो बोथ नुमेरीटर और दीनुमेरीटर और दीनुमेरीटर में तो एड़ करेंगे तो जो फ्रेक्शन है वो 9 अपन 11 हो जाती है उसके बाद हमें कहा रहा है, if 3 is added to both the numerator and the denominator, it becomes 5 upon 6, उसी fraction में हम 3 both side numerator and denominator में add करेंगे, तो वो fraction है, वो 5 upon 6 होदाती है, तो find the fraction, वो fraction हमें find out करनी है, कोशन में ये करना चारा है कि इसके पास वो fraction है, ठीक है भई, उस fraction के fraction है, उसमें 2 add करना है, बाद साइड नहीं कि नुमिनेटर में और देनोनेटर में, 2 add करेंगे, तो वो fraction 9 upon 11 हो जाती है, यदि उस पे 3 add करेंगे, तो वो 5 upon 6 हो जाती है, जो fraction हमें find out करनी है, तो start करते हैं, solution, अब fraction जो होती है, fraction a upon b, a upon b की form में होती है, ठीक है, fraction होगी, तो क्या करते हैं, या फिर इस x upon y मान लेते हैं, इस form में होती है, जो fraction होती है, तो हम x और y अजुम कर लेते हैं, ठीक है, numerator को x और denominator को y अजुम कर लेते हैं, तो let the numerator x, उसके बाद में denominator है, उसको y let कर लेते हैं, अजुन कर लेते हैं, let the denominator equal to y, ठीक है, x denominator है, और y denominator है, तो अमरी fraction क्या होगी, fraction equal to x upon y, ठीक है बाई, अब according to question, according to question, first condition, first condition, अब question में first condition है, क्या first condition है, इसमें कियाएगी, जो numerator है, और denominator है, दोनों में 2 add करेंगे न, तो fraction 9 upon 11 हो जाएगी, तो हमारे ये x denominator है, इसमें 2 add कर दिया, y denominator है, इसमें 2 add कर दिया, तो fraction हमारी क्या बढ़ने जाएगी, 9 upon 11, ये question की first condition है, इसको solve out करेंगे, तो क्या करेंगे, इसको cross multiply कर देंगे, 11 को x plus 2 से multiply करेंगे, और y plus 2 को 9 से करेंगे, तो इसको multiply करेंगे, तियो हो जाएगा, 11 x plus 22, 11 को 2 से 22 हो गया, 9 को y से 9y, plus 9 को 2 से 18, इधर है, 11 x, 9 y इधर आजाएगा, minus 9y, equal to 18, इधर पहले से है, 22 उस तरफ जाएगा, तो minus का 22, solve करेंगे, तो 11 x minus 9y, equal to 18 plus का है, 22 minus का है, तो यह बज़ेगा, minus का 4, यह होगी हमारे पास equation first, इसके बाद second condition क्या given है, फस्ट condition हो गई, उसके बाद यहाँ से देखते हैं, second condition, second condition, second condition, second condition given है, कि इसी fraction में, यह fraction है, x upon y, इसमें 3 एड़ करेंगी, numerator में और denominator में भी, denominator y है, plus 3, equation equal to, यह हो जाएगी, 5 upon 6, इसी fraction में जब numerator और denominator में बाद side 3 एड़ करेंगे, तो 5 upon 6 हो जाएगा, second condition ही हमें, question में given है, इसको solve करेंगे, वह पहले cross multiply करेंगे, 6 को x plus 3 से करेंगे, 6 को x plus 3 से करेंगे, इस तरह 5 है, 5 को y plus 3 से करेंगे, तो जह होगा, 6 x plus 18 equal to 5 y plus 15, 5 y इदर आ जाएगा, तो 6 x minus 5 y equal to 15 उस तरह पहले से है, 18 plus का है, उदर जाएगा तो minus का हो जाएगा, solve करेंगे, तो यह आगर 6 x minus 5 y equal to 15, plus के हैं, minus 18 है, तो minus के 3 बजएंगे, equation हमारे पास given होगी, find out होगी second, ठीक है, यह first equation होगी, यह second request होगी, दोनों equation से हम, जो substitute method इससे पहले वाली question में लगा रहे थे, वह ही method लगाएंगे, उससे x और y क्या, कि value find out करेंगे, और उन value को यहाँ, x upon y में put करेंगे, तो हमारे पास fraction आजाएगा, from equation second, from equation second, equation second, 6 x minus 5 y equal to minus 3, तो यहाँ से 6 x minus 5 y equal to minus 3, 6 x equal to minus 3 उस तरफ है, 5 y उस तरफ जाएगा, तो यह plus का हो जाएगा, plus का 5 y, x की value निकालेंगे, तो x equal to minus 3 plus 5 y upon 6, यह x की value आगी, इस को हम equation 3 मान लेते हैं, अब इस x की value, को हम equation first में put करेंगे, तो substitute the value of x in equation first, x की value हम, equation first है, 11 x, 11 x की जगे हम क्या पूट करेंगे, minus 3 plus 5 y upon 6, उसके बाद में है, minus की 9 y equal to minus 4, इनको solo करेंगे, तो यह हो जाएगा, minus 11 को 30 करेंगे, 33 upon 6, यह वाड़ा, plus 11 को 5 से करेंगे, तो 55 y upon 6 minus 9y upon 1 लिख देते हैं, इधर minus 4 upon 1, ठीक है, आप क्या करेंगे, y वाड़े इस तरफ रख लेंगे, और यह तो constant है, constant है, उसको उस तरफ लेके जाएंगे, तो यहां आएगा 55, 55 upon 6y minus 9 upon 1y, equal to उदर है, minus 4 upon 1, plus 33 upon 6, LCM 6 आएगा दोनों का, तो यह आएगा 55, minus, 1 को 6 से डिवाड़ करेंगे 6 टाएगा, 6 को 9 से करेंगे, तो 54, 54 y, यह भी हमें 55 y है, equal to, इन दोनों का LCM 6 आएगा, 1 को 6 से डिवाड़ करेंगे, 6 टाएगा, अब 6 को minus 4 से multiply करेंगे, तो minus के 24, plus, यह 6 को 6 से डिवाड़ करेंगे, तो 1 टाएगा, 1 को 3 से गोना करेंगे, multiply करेंगे, तो 33 आएगा, इनको solve आउट करेंगे, यह हो जाएगा, y upon 6 equal to, इनको solve करेंगे, तो यह आएगा, 9 upon 6, 6 से 6 कैंसेल हो जाएगा, यह हमारे पास आगा है, y, y equal to 9, 9, y की value हमारे पास, 9 find out हो गई, अब इस y की value को हम equation 3 में put करेंगे, जाएगे हमें x की value find out हो जाएगी, substituting this value of y in equation 3, फिरे में put करेंगे, 3 हमारे पास थी equation 3 है, x equal to minus 3 plus 5 y upon 6, यह equation 3 है, इसमें y के जाएगे 9 put करेंगे, तो x equal to minus 3 plus 5 y के जाएगे 9 upon 6, इनको solve करेंगे, तो minus 3 plus 5 to 9 से multiply करेंगे, तो यह होगा 45 upon 6, इनको solve करेंगे, तो यह यहाँ बज़ेगा 42 upon 6, 42 को 6 से divide करेंगे, तो यह 7 time जाएगा, equal to 7, equal to 7, तो यहाँ हमारे पास x equal to 7 find out हो गई, x के value हमें 7 find out हो गई है, और y के value 9, therefore fraction is, fraction क्या थी, x upon y, यह थी न, equal to x के value है 7 और y के value है 9, यह होगा एंस, ठीक है बएगे, तो उसर नमर तरी का 6 पार्ट, 5 year hence, the age of Jacob will be 3 times that of his son, यह कहरा है कि 5 year hence, 5 year बाद, the age of Jacob, Jacob की जो उमर है, age है, वो 3 times that of his son, उसके son से 3 गुना दाता है, 5 year बाद में, जो Jacob की age है, वो उसके पुत्तर की 3 गुने के बराबर है, ठीक है, उसके बाद रहा है कि 5 year ago, Jacob age, 5 year पहले, Jacob की जो age है, वो 7 times that of his son, अपने 5 year पहले के बारे जो बादे, जो बारे जो कहरा है, 5 year, 5 year पहले, Jacob की जो age है, वो अपने पुत्तर की age के 7 टाइमेनी 7 गुना है, What are the present age? दोनों की हमें present age find out करनी है, ठीक है भई? Jacob age, Jacob age after 5 year, 5 year के बाद में जैकोब की age हम क्या मान लेते हैं, या अजिम कर लेते हैं, X plus 5, ठीक है, X उसकी जो हमने present age लेट की है, उसके बाद में 5 year बाद में जो उसकी age है, वो X plus 5 होगी, जैकोब संस, जैकोब संस, संस, एज, आफ्टर, 5 year, 5 year, इसकी होगी Y plus 5, ठीक है भई? अब हमने या पे X जो है, जैकोब की age, present age, लेट की है, और Y जैकोब के सं की, तो 5 year बाद, 5 year after, उसकी age होगी X plus 5, और उसकी सं की age होगी Y plus 5, अब according to question, according to question, question में क्या कहा रहा है, first condition क्या गिवन हमारे पास, first condition, according to question, first condition है, जैकोब की उमर है जैकोब की जो age है, वो 5 साल पहले, 5 साल बाद में जैकोब की जो age है, वो उसके पुत्तर की 3 time है, तो जैकोब की जो age थी वो है X plus 5, एक्स पलस 5 उसके पुत्तर की Age है य पलस 5 ठीके 5 टाइम बाप तो होगी HOW caval आप जैकॉप की Age हो गई और 5P.1 के बाद में ये उसकी सन की Age है तो कहरा कि जो उसके सन की Age है वो उसके फादर की Age की 3 टाइम है अभी एकॉल हो गई यह उसकी फादर की एज़ है और उसकी जो सन की एज़ है ना उसको थ्री टाइम की एक्वल है ठीक इसको सोल करेंगे तो यह आएगा X पलस 5 इक्वल टू 3Y पलस 15 यह होगा X 3Y किस तरह आएगा 3Y माइनस का इक्वल टू 15 यह पलस का 5 पर तो उधर माइनस होगा यह आएगा X माइनस 3Y इक्वल टू 10 इक्वल टू 10 इसके बाद में सेकंड कंडिशन है इसकेंड कंडिशन इसकेंड कंडिशन है 5 यह पहले तो देखो 5 यह पहले जैकॉब की उमर तो है X माइनस 5 उसके पुत्तर की उमर है Y माइनस 5 अब कहरा कि उसके पुत्तर की उमर का 7 टाइम है तो यह कंडिशन गिवन होगी त्क्कोल होगा X माइनस 5 यह पहले जैकॉब की जो एज होगी x परजेंटेज यह 5 इसमें लेस तो 5 एयर अगो होगी उसके बाद में यह पुत्तर की है तो पुत्तर की 7 टाइम की ने rab होगी इसको सोल कर लेते हैं तो एक्स माइनस 5 एक्वल टू 7y माइनस 35 एक्स माइनस का 7y एक्वल टू माइनस 35 है माइनस का 5 पर इस्तरफ जाएगा तो पलस का 5 हो जाएगा यहां पर आएगा एक्स माइनस 7y एक्वल टू माइनस 30 एक्वेशन होगी सेकिंड है अब हमारे पास तो एक्वेशन आगी इन दोनों एक्वेशन को हम सब्स्टिटूट मेथड़ से सोल आउट करेंगे एक्स और वाई की वैल्यू हैंड आउट करेंगे तो एक्स की जो वैल्यू आएगी वह जैकोब की संट्री एज हो जाएगी हुआ है कि अ किवेशन शेखिंड है कि इसको हम एक्वेशन सब्सक्राइब श्राष्त एक्सक्रों समय क neural पूस्ट करेंगे तो सबस्足टी डोट रएंस होथ ईक्वेशन है यहाँ जो एक्सक्रों कैणिट और सब्सक्राइब एक्ष एकवेशन फिर्ष्ट हैं हमारे पास एकस मैनस 3y cs3ивать एक वाल टू ठैन अब मैनस कना थरर्टी उस तरफ जाएगा और यह यहाँ से य की वैल्वी को हम एक्वेशन 3 में पूट करेंगे यहाँ से यह रखिटोट गुट करेंगे वैल्वी को हम लार वैल्वी को पीटोट कर दोट कर दिए वैल्वी को हम एक्वेशन 3 में ठीय। इक्वल टु ऐसे है X इक्वल टु तोरी एक्वेशम थेरी थे हमारे पास X इक्वल टु मैनस 30 पलस 7Y एक्वल टु मैनस 30 पलस 7Y के जगे 10 कोट कर दिया तो यह होगा X एक्वल तो मैनस 30 पलस 7T एक्स के वेलू है कि 70 पलस का है और माइनस यह माइनस 30 है तो यह आगगा 40 देरफोर जैकोब पर्जेंट एज पर्जेंट एज एक्स पर 40 एज जैकोब की जो एज है वो पर्जेंट एज है वो 40 एज है जैकोब पर्जेंट एज हमने अर्जुन की ति वह है 10 है ठीक है बई तो आज हमने एक्सरसाइज 3.2 के क्योशन नंबर 3 के 5 एंड 6 पार्ट को सोल किया तो आज हमारी एक्सरसाइज यह एक्सरसाइज 3.2 है यह कंपलीट हो गई है अगली एक्सरसाइज हम अगली वीडियो में सोल करें यदि आपको वीडियो अच्छे लगती है तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो